भारतीय रेलवे में आपका जो चार्ट है सिर्फ और सिर्फ 3 तरीके से बनाया जाता है। अगर आप इन तीनों तरीकों को बिल्कुल ध्यान से समझ गए तो आप ये खुद से पता लगा लेंगे कि आपकी जो ट्रेन का चार्ट है कब बनेगा, कितने घंटे पहले बनेगा या फिर कितने दिन पहले बनेगा। क्योंकि भारतीय रेल में कभी कभी जो चार्ट है आपको 4 घंटे पहले बना के दे दिया जाता है, कभी कभी आपको एक दिन पहले बना के चार्ट आपको दे दिया जाता है और कभी कभी आपका जो चार्ट है आपको आधे घंटे पहले बना के मिलता है। तो सभी रूल्स को बिल्कुल ध्यान से समझते जाइएगा। तो चार्ट प्रिपरेशन के तीनों रूल को समझने से पहले आप सबसे पहले ये समझिए कि आपने जिस स्टेशन से अपने टिकट को बुक किया है, यानी कि आप जहां से भी अपनी ट्रेन में जर्नी को करने वाले हैं, उस स्टेशन पे क्या चार्ट बनता है या फिर नहीं, क्योंकि उस स्टेशन से ही पूरे टाइम का कैलकुलेशन यहाँ पे होने वाला है। अगर आपकी स्टेशन पे चार्ट नहीं बनेगा तो आपके जर्नी के कौन से स्टेशन, एक दो पहले वाले स्टेशन से आपको टाइम का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। अगर आपको कोई स्टेशन बिल्कुल छोटा सा है जहाँ पे कुछ है ही नहीं, बिल्कुल एकदम खाली खाली माहौल है, तो वहाँ पे जाहिर सी बात है ट्रेन का चार्ट नहीं बनेगा। तो पहले ये समझिए कि ट्रेन का चार्ट बनता कौन से स्टेशन पे है। ट्रेन का चार्ट हमेशा मेन स्टेशन से बनाए जाते हैं, जो भी रिमोट स्टेशन होते हैं। आसान भाषा में अगर आपको मैं बताऊँ तो दो चीज़ें अगर आपके स्टेशन पे हैं तो आप समझ लीजिए कि आप ही की ट्रेन का चार्ट जो है वो आप ही के स्टेशन पर बनेगा, नहीं तो वो आपको एक दो स्टेशन पहले से ही बन जाएगा। दो चीज़ों आपको क्या ध्यान रखना है, अगर आपके स्टेशन पे आरक्षण वाला केंद्र है, यानी कि जहाँ पे भी रिजर्वेशन होता है, जनरल टिकट की बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ पे रिजर्वेशन होता है, अगर आपके स्टेशन पे रिजर्वेशन वाले काउंटर हैं तो आपकी ट्रेन का चार्ट आप ही के स्टेशन से बनेगा, यानी कि आपके स्टेशन पे ही जो ट्रेन की टाइमिंग होगी सारा कुछ कैलकुलेशन आपको वहीं से करना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपके स्टेशन पे जो ट्रेन आपकी आ रही है उसका स्टॉपेज जो है लगभग 5 मिनट से ऊपर है, 5-10 मिनट का स्टॉपेज है, तो भी आप ये मान सकते हैं कि आपका जो ट्रेन का chart preparation है वो आप ही के स्टेशन से किया जाएगा। अभी हम लोग समझते हैं सबसे पहले रूल के बारे में, जिससे आप ये पता करेंगे कि आपकी ट्रेन का चार्ट कब बनेगा। तो नॉर्मली रेलवे का पहला नियम ये कहता है कि रेलवे आपके ट्रेन का जो चार्ट है आपको ट्रेन की डिपार्चर टाइमिंग की, यानी कि जो भी आपकी ट्रेन की टाइमिंग होगी उससे 4 घंटे पहले आपको बना करके दे दिया जाता है। आपके मोबाइल फ़ोन पे मैसेज या फिर ईमेल वगैरह से आपको सूचित कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल आराम से जान सकते हैं कि आपके ट्रेन का चार्ट कब बना है। ट्रेन की डिपार्चर टाइमिंग के 4 घंटे पहले ही आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। लेकिन अब यहीं पे जो रेलवे का दूसरा नियम आता है वो ये कहता है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा रेलवे में जो chart preparation हो वो 4 घंटे पहले ही हो। रेलवे में कभी कभी आपकी जो ट्रेन का चार्ट है वो आपको एक दिन पहले भी बना के दे दिया जाता है। अब आप ये कैसे पता करेंगे कि आपके ट्रेन का चार्ट जो है वो एक दिन पहले आपको बन के मिलेगा? ध्यान से समझिएगा। अगर आपकी जो ट्रेन है रात को 12 बजे के बाद है और सुबह को यहाँ पे 12 बजे के पहले तक है, यानी कि रात के 12 बजे से लेके और सुबह के 12 बजे के बीच में जो भी ट्रेनें होंगी उन ट्रेनों का जो chart preparation है आपको एक दिन पहले शाम को करके दे दिया जाएगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आपकी ट्रेन सुबह में 5 बजे है तो उस ट्रेन का चार्ट यहाँ पे 4 घंटे पहले नहीं बनेगा, आपको वहाँ पे एक दिन पहले ही शाम को 7, 8, 9 बजे तक आपको चार्ट बना करके दे दिया जाएगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि रेलवे ऐसा क्यों करती है, तो एक इस एग्जाम्पल से मैं आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए कि आपकी ट्रेन जो है वो सुबह को 6 बजे है, तो रूल के अकॉर्डिंग, पहले वाले रूल के अकॉर्डिंग चार्ट जो है 4 घंटे पहले बनना चाहिए। अब 6 बजे ट्रेन है तो चार्ट जो है रात को 2 बजे बन जाना चाहिए।
तो अब जिसकी भी ट्रेन सुबह में 6 बजे रहेगी तो वो क्या रात भर जाग के 2 बजे तक बैठ के देखेगा ऐसे अपना मोबाइल फ़ोन उठा के कि क्या भाई मेरा जो चार्ट है वो बना है फिर नहीं, टिकट कंफर्म हुई या फिर नहीं, तो उसको रेलवे स्टेशन भी तो जाना होगा। तो भाई रात भर तो वो बिल्कुल जग्गा बना लेगा अपना, रात भर जाग जाग के परेशान हो जाएगा। तो रेलवे इसी सुविधा का ध्यान देते हुए आपको ये सुविधा देता है कि अगर आपकी ट्रेन जो है रात को 12 बजे के बाद और सुबह 12 बजे के पहले है तो आपको बिल्कुल आराम से एक दिन पहले शाम को बता दिया जाता है कि आपकी जो टिकट है वो कंफर्म हुई या फिर नहीं है, आपको कौन सा सीट नंबर है, सारी कुछ चीज़ें पता चल जाती हैं। जंप कर लेते हैं तीसरे और सबसे इंपॉर्टेंट रूल के ऊपर में। तो यहाँ पे हमारा जो तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, रेलवे में जो chart preparation है कभी कभी 30 मिनट पहले तक भी होता है ट्रेन की डिपार्चर टाइमिंग के। अब मैं कभी कभी क्यों कह रहा हूँ और आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी ट्रेन का जो चार्ट है 30 मिनट पहले बनेगा या फिर नहीं, सारी चीज़ें बताता हूँ, स्टेप बाय स्टेप समझिएगा। रेलवे में जब चार्ट बनता है 30 मिनट पहले तो उसके पहले ज़रूर एक बार आपकी train ka chart बन चुका होता है, चाहे वो एक दिन पहले शाम को बन चुका हो या फिर 4 घंटे पहले बन चुका हो। ये जो 30 मिनट पहले चार्ट बनता है ये कुछ स्पेशल कंडीशंस में बनता है। रेलवे के पास कुछ ऑफिशियल यहाँ पे कोटा बने होते हैं, उनमें जो सीटें हैं लास्ट मोमेंट तक बचा करके रखी रह जाती हैं। अगर वो सीटें बिल्कुल खाली रह जाती हैं तो रेलवे क्या करता है, एक अलग से chart preparation करता है और ट्रेन की डिपार्चर टाइमिंग यानी कि ट्रेन की जो टाइमिंग है उससे आधे घंटे पहले एक चार्ट बनाता है। अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि आपकी ट्रेन का जो चार्ट है एक बार 30 मिनट पहले भी बनेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जिनकी टिकट वेटिंग में होती है उनको इंतजार रहता है कि जब चार्ट बने तो उनको पता चल जाएगा। तो कभी कभी लोग क्या गलती कर देते हैं, पहले ही चार्ट को फाइनल मान लेंगे और उसके बाद 30 मिनट पहले उनकी टिकट कंफर्म हो जाती है और वो जान भी नहीं पाते हैं। अब 30 मिनट में अगर किसी का घर से रेलवे स्टेशन दूर है तो वो उड़ के तो पहुंचेगा नहीं, तो ऐसी कंडीशन में उनके पैसे भी डूब जाते हैं, क्योंकि रेलवे कंफर्म टिकट होने के बाद अगर आप ट्रेवल नहीं करते हैं तो भाई पैसे भी आपके डूब जाते हैं। तो अब पता आपको कैसे करना है कि आपका जो train ka chart बना है वो सच में फाइनल है या फिर 30 मिनट पहले भी एक बार बनेगा। तो चार्ट प्रिपरेशन के मैसेज में आपको एक लाइन जो मैं बता रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। अगर आपके चार्ट प्रिपरेशन होने के मैसेज में एक लाइन नीचे लिखी होकर के आ गई है कि this is not final status, your current status may be downgrade और अपग्रेड, अगर ऐसा कुछ भी लिखा आपके नीचे चार्ट प्रिपरेशन के मैसेज में सबसे लास्ट में आ रहा है तो आप ये बिल्कुल समझ जाइए कि अब ये फाइनल चार्ट नहीं है, अब ये फर्स्ट चार्टिंग है, अब ये आपके ट्रेन का एक सेकेंड चार्ट बनेगा। और सेकेंड चार्ट कब बनेगा, जब भी आपकी ट्रेन होगी उसके आधे घंटे पहले एक फाइनल चार्ट बनेगा और उसी चार्ट को आपको फाइनल मान के चलना है, क्योंकि वही चार्ट जो होगा बिल्कुल लास्ट होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मैंने आपको बिल्कुल कम और बिल्कुल आसान शब्दों में हंसते हंसाते ये समझा दिया कि आपकी train ka chart कब और कैसे बनता है। अगर आपको उम्मीद करता हूँ अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलूंगा अगली वीडियो में।